Now students, ये क्वेश्चन देखिए सीबीएसई 2012 में आया हुआ है आपका। कह रहा है कि student scored a total of 32 marks in class test in mathematics and science. Okay, तो एक बच्चा है, उसने भाई स्कोर किया, ठीक है, और टोटल कितना स्कोर किया उसने? 32। कौन कौन से सब्जेक्ट में? mathematics में और science में मिलाकर, ठीक है ना। अब सुनो, यानी कि अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन उसके जो मार्क्स आए हैं mathematics में, ओके, उसके जो मार्क्स इन mathematics और प्लस मार्क्स इन science, दोनों के जो मार्क्स आए बच्चों उनको मैंने सम कर दिया। प्लस का मतलब क्या कर दिया मैंने? सम कर दिया, ठीक है ना। तो सम करने पर कितना आ रहा है? 32 आ रहा है। चेक कर लीजिए, students scored a total of 32 marks in class test in mathematics and science. Okay correct, तो ये बात है। अब सुनो, अब आगे जो कह रहा है सो कह रहा है, उसको आप छोड़ दो अभी। आप मुझे ये बताओ बरा जरा कि भाई अगर दोनों का मिलाकर 32 आ रहा है तो आप किसी एक को एक्स मान लो, है ना। तो आपने क्या कहा? आपने कहा कि भाई लेट द, आपने बोला let the marks scored in mathematics, okay. अब mathematics को मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूं मैथ्स, है ना, बी एक्स, है ना। मान लो कि भाई मैथ्स में उसने कितना स्कोर किया, एक्स, सही है। तो अब एक बात बताओ, science में कितना स्कोर करेगा? खुद से ही अपना दिमाग लगा लो बच्चों। मार्क्स mathematics में एक्स है तो इसकी जगह एक्स रखा और प्लस यहाँ पे हमने marks in, marks in science रखा और इज इक्वल्स टू कितना आ रहा है, 32। तो ये बताओ प्लस, ये प्लस एक्स उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स, यानी कि हाँ, तो उसने मार्क्स इन science, science में उसके कितने मार्क्स आए होंगे, 32, 32 माइनस एक्स, ओके, 32 माइनस एक्स। कहने का ये मतलब एक्स की वैल्यू किसी तरीके से निकाल लेंगे, है ना। जो एक्स आएगा उतने मार्क्स उसने मैथ्स में स्कोर किए होंगे, 32 माइनस एक्स जो होगा उतने उसने science में स्कोर किए होंगे। और क्वेश्चन भी आपसे यही पूछ रहा है, पढ़ लीजिए क्वेश्चन। कह रहा है कि find his marks in two subject, यानी कि मैथ्स के मार्क्स बताओ और science के मार्क्स बताओ, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा बच्चों, क्वेश्चन में आपको कंडीशन देके रखी हुई है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कंडीशन देके रखा है, ध्यान से सुन लेना, ध्यान से अच्छे से। कह रहा है had he scored 2 marks less in science, मतलब अगर वो science में 2 मार्क्स लेस स्कोर करता, एंड, एंड का मतलब as well as 4 marks more in mathematics, mathematics में 4 मार्क्स ज्यादा स्कोर करता। फिर से सुन लो, कह रहा है कि भाई देखो अगर वो science में 2 मार्क्स लेस स्कोर कर ले और मैथ्स में 4 मार्क्स मोर स्कोर कर ले तो product of his marks would have been 253। तो उसके मार्क्स का जो प्रोडक्ट है वो कितना होता है, 253 के इक्वल होता है, सही है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ठीक है। According to the question ये जो मैं येलो कलर से कर रहा हूँ समझ जाना, ये न्यू जो कंडीशन लगी क्वेश्चन की वो मैं कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो according to the question, if he had scored 2 marks less in science, then, then, then new marks in science. ध्यान से सुन लो बच्चों, एक बात बताओ, अगर उसके 2 मार्क्स लेस हो जाएँ science में तो न्यू मार्क्स उसको कितने मिलेंगे? सुन लीजिए, पहले कितना मिलता था उसको science में, 32 माइनस एक्स, अब इसमें क्या करोगे, माइनस टू कर दोगे। आया कि नहीं आया बताइए, पढ़ लीजिए question. Had he scored 2 marks less in science, मतलब जितना science में पहले वो स्कोर करता था उससे 2 लेस करता है, ऐसा क्वेश्चन में बोला है। तो भाई पहले 32 माइनस एक्स करता था science में, अब 2 और माइनस कर दो तो आंसर कितना आएगा बताओ यहाँ से, 32 माइनस टू थर्टी है ना, 30 माइनस एक्स। सुन लो, यानी कि अब वो science में कितना स्कोर करता है, according, according to the according to the question, according to the condition 30 minus x score करता है। और सुनो, new marks, new then new marks in maths, हाँ भाई जरा बताइए मैथ्स में न्यू मार्क्स उसके कितने हो जाएँगे? क्या बोला उसने, 4 मार्क्स मोर स्कोर कर ले अगर मैथ्स में, है ना, पढ़ लीजिए 4 मार्क्स मोर इन mathematics. तो mathematics में पहले कितने स्कोर करता था चेक कर लो, एक्स आपने माना था एक्स, है ना, तो अब कितने स्कोर करेगा, एक्स में 4 ऐड करना है, मोर का मतलब मल्टीप्लाई मत कर देना, ऐड करना है ना, तो एक्स प्लस 4 मार्क्स। अब सुनो, अब उसने क्वेश्चन में क्या बोला है कि अगर science में 2 मार्क्स लेस स्कोर कर ले तो इतना हो जाएगा उसका, और 4 मार्क्स मैथ्स में मोर स्कोर कर ले इतना हो जाएगा। तो जो न्यू मार्क्स आ रहे हैं उसके, उनका प्रोडक्ट जो होता है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, यानी कि science का न्यू मार्क्स और मैथ्स का न्यू मार्क्स लेकर इनका प्रोडक्ट कर दो, और वो प्रोडक्ट किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ध्यान से चेक करेंगे, ये जो प्रोडक्ट है ये किसके इक्वल हो जाएगा, दिस इंटू दिस, ये रहे लीजिए science के मार्क्स और इंटू ये रहे लीजिए मैथ्स के मार्क्स, और ये प्रोडक्ट करने पर किसके इक्वल आता है, 253 के इक्वल आता है, ठीक है। तो ये चीज हो गई। अब यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाएँगे, है ना, उसको सॉल्व करेंगे, एक्स के शायद दो वैल्यूज आएँगे, दोनों पे डिसीजन लेंगे, देखते हैं क्या होता है। तो चलिए यहाँ से बनाइए, 30 इंटू एक्स होता है आपका 30x, ठीक, फिर 30 इंटू फोर कितना हो जाएगा 120, उसके बाद minus x into x minus x square और minus x into four minus four x is equals to 253, correct, check कर लो, 30 into x thirty x thirty into four one hundred twenty minus x into x x minus x square minus plus minus minus four x, okay. Now अब इसको सॉल्व करिए, तो यहीं पे थोड़ा सा कर लेते हैं। देखो बच्चों ध्यान से, माइनस का एक्स स्क्वायर तो चलो ऐसा ही है, ये माइनस का एक्स स्क्वायर तो ऐसा ही है, और थर्टी एक्स और माइनस फोर एक्स कितना हो जाएगा? प्लस ट्वेंटी सिक्स एक्स, सही है, thirty minus four twenty six, और बचा क्या? वन ट्वेंटी, ठीक है। तो अभी आप एक काम करो, वन ट्वेंटी को राइट हैंड साइड भेज दो पहले तो, ठीक, तो कितना हो जाएगा? टू फिफ्टी थ्री और माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी, सही है। तो सॉल्व कर लीजिए, टू फिफ्टी थ्री और minus one hundred twenty, three minus zero three, five minus two three, two minus कितना हो गया? One thirty three, one thirty three. तो क्या मैं यहाँ डायरेक्ट लिख दूँ, समझ जाना, ठीक है। इनको सब्ट्रैक्ट करके कितना आ जाएगा आपका?
One three three.
वन थ्री थ्री आ गया, सही है। अब यहीं से ध्यान देंगे बच्चे, माइनस एक्स स्क्वायर को उधर भेजोगे तो क्या हो जाएगा? पॉजिटिव, और उसके बाद ट्वेंटी सिक्स एक्स को उधर भेजोगे तो क्या हो जाएगा? नेगेटिव, और प्लस वन थर्टी थ्री तो था ही, है ना, और यहाँ बचेगा लेफ्ट में जीरो, यानी कि आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या बन रही है? X square minus twenty six x plus one thirty three is equal to zero. क्या बन रहा है? X square minus twenty six x और plus one hundred thirty three is equals to zero, सही है। अब इसको सॉल्व करेंगे स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से, ठीक है। चलिए, तो 133 को यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा? 133 into x square, one hundred thirty three x square. फिर मिडिल टर्म में क्या आपके पास माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स को ऐसे दो पार्ट्स में स्प्लिट करेंगे कि सब्ट्रैक्शन कर, मतलब एडिशन करने पर माइनस ट्वेंटी सिक्स आ जाओ, मल्टीप्लीकेशन करने पर वन थर्टी थ्री। तो इसके लिए आपको वन थर्टी थ्री के प्राइम फैक्टर करने पड़ेंगे, कर लीजिए। ये जाएगा मेरे ख्याल से थ्री से जाएगा क्या? नहीं, सेवन से जाएगा, ठीक। तो सेवन वन जा होता है सेवन, है ना, सिक्स जाएगा तो सिक्सटी थ्री बनेगा ये, और सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, नाइनटीन एक प्राइम नंबर है तो नाइनटीन वन जा, लो भैया हो गया नाइनटीन और प्लस सेवन कितना होता है ट्वेंटी सिक्स, लेकिन दोनों को ही नेगेटिव में आपको रखना पड़ेगा। ये लीजिए माइनस नाइनटीन एक्स और माइनस सेवन एक्स, ठीक है, क्योंकि अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे माइनस नाइनटीन एक्स को माइनस सेवन एक्स से तो आपको इतना ही मिल जाएगा और एडिशन करने पर इतना मिल रहा है, ठीक है ना। चलो, तो यहाँ से हो जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर और माइनस नाइनटीन एक्स और माइनस सेवन एक्स और plus one hundred thirty three is equals to zero. इन दोनों में से x कॉमन लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा x माइनस नाइनटीन और इन दोनों में से माइनस सेवन कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा x माइनस नाइनटीन, है ना, इज इक्वल्स टू जीरो। अब ये फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म क्या कॉमन आ रहा है यहाँ से, x माइनस नाइनटीन कॉमन आ जाएगा। सो यहाँ से x माइनस नाइनटीन कॉमन आ गया, क्या बचेगा चेक कर लो, फर्स्ट टर्म में x और माइनस सेकेंड टर्म में seven is equals to zero. अब x माइनस नाइनटीन को एक बार जीरो रखोगे तो x is equals to nineteen मिलेगा और x माइनस सेवन को जीरो के इक्वल रखोगे x is equals to seven मिलेगा। अब सुनो ध्यान से, अब तो बड़ा मजा आ गया भाई, क्यों? X की दोनों ही वैल्यूज कैसी आ गई, पॉजिटिव, और मार्क्स तो पॉजिटिव होते ही हैं, सही है ना, यानी कि दोनों वैल्यूज को आपको लेके चेक करना पड़ेगा। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, केस वन बच्चों, सबसे पहले केस वन, तो केस वन में आपने बोला कि x is equals to कितना ले लो, 19। तो अगर x 19 लोगे तो मैथ्स में कितने मार्क्स रहे होंगे उसके, मैथ्स में मार्क्स आपने एक्स माने थे, सही है ना, जाके चेक कर लीजिए पीछे, ठीक। यहाँ पर मैथ्स में कितने मार्क्स थे उसके, एक्स, और science में ओरिजिनली कितने मार्क्स थे विदाउट लेस किए हुए बताना है आपको। ओरिजिनल मार्क्स कितने थे ये वाले बताने आपको, 32 माइनस एक्स, है ना। तो बच्चों अगर x आपने if x is equals to 19 select किया आपने, केस नंबर 1 ये वाला वैल्यू, तो मैथ्स में रहे होंगे x यानी कि 19 मार्क्स, और वहीं पर science में कितने रहे होंगे इसके उस टाइम, science में कितने थे बच्चों, 32 माइनस एक्स, 30 माइनस एक्स मत कर देना, 32 माइनस एक्स, ओके। तो 32 और माइनस एक्स, एक्स कितना लिया आपने 19, तो कितना आ जाएगा बच्चों 12 माइनस नाइन थ्री होता है आपका, और हम्म, यहाँ two minus one thirteen marks ये लो। यानी कि बच्चों ध्यान दीजिए जरा, मैथ्स में उसके आए होंगे 19 मार्क्स, तो उस टाइम उसके science में आए होंगे कितने, 13 मार्क्स, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, एक चीज और सुन लेना ध्यान से, ये जो केस नंबर 1 आपने किया है, आप ये भी चेक कर लीजिए कहीं पर रफ वर्क में कि ये दी गई कंडीशन को सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है। बताओ, दी गई कंडीशन को ये सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है। क्या थी कंडीशन, याद करिए। कंडीशन ये थी, ध्यान से सुनिए, कि science में अगर टू लेस हो जाए तो science में टू लेस करो, थर्टीन माइनस टू कितना होता है, science में टू लेस कर दीजिए और मैथ्स में फोर मोर कर दीजिए, यानी कि नाइनटीन प्लस फोर कर दीजिए, और जो भी आंसर आ रहा है उनका प्रोडक्ट कर लीजिए, और फिर 253 आना चाहिए, अगर आएगा तभी ये आंसर एक्सेप्टेबल होगा, अदरवाइज नहीं। तो थर्टीन माइनस टू इलेवन और इंटू में नाइनटीन प्लस फोर कितना होता है, ट्वेंटी थ्री, ठीक है। इलेवन इंटू ट्वेंटी थ्री कितना होता है, चेक कर लो, ठीक, इलेवन इंटू ट्वेंटी थ्री कितना होता है, टू फिफ्टी थ्री, बिल्कुल सही आ रहा है। इसका मतलब बच्चों ये वाला आंसर वेरीफाइड हो गया हमारा, ठीक। तो ये वाला आंसर हम लेंगे, तो एक आंसर तो ये वाला पॉसिबल है, बॉक्स में बंद कर देता हूं, क्या कि मैथ्स में उसके मार्क्स कितने आए होंगे 19 और science में आए होंगे कितने 13। अब case number 2, so case number two, case number two में आप x का ये वाला वैल्यू लोगे, ठीक, कितना 7, तो if x is equals to seven है तो मैथ्स में कितने आए होंगे उस टाइम इसके, तो मैथ्स में आए होंगे उसके कितने x, x का मतलब 7 मार्क्स, ओके, एंड science में कितने आए होंगे उसके, science में थे बच्चों आपके 32 माइनस एक्स, यानी कि 32 माइनस एक्स की जगह 7, 32 माइनस 7, 12 माइनस 7 कितना होता है 5, और ठीक है ना, यहाँ 2 बचेगा, सो 25, 25 मार्क्स आए होंगे किसमें उसके, science में। अब सुनो, इसको चेक करो क्या ये आंसर वैलिड है, तो चेक करना पड़ेगा यहाँ पर आपको रफ वर्क में। तो सुनो ध्यान से, उसने बोला क्या कि science में टू लेस हो जाए, तो science में टू लेस करो, यानी कि 25 माइनस टू, और मैथ्स में क्या करो फोर मोर कर लो और दोनों का प्रोडक्ट ले लो, तो सेवन प्लस फोर इलेवन और इंटू में twenty five minus two twenty three, check कर लो वही चीज़ हो रही है, ट्वेंटी थ्री इंटू इलेवन, सही है ना। तो फिर से प्रोडक्ट कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा 253 यानी कि फिर से कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। तो इसका कहने का मतलब है बच्चों, ये वाला आंसर भी सही है। ठीक है, अब सुनो, अब एग्ज़ाम में क्या लिखेंगे? तो हम एग्ज़ाम में केस वन, केस टू दोनों आंसर लिखेंगे कि या अगर मैथ्स में उसके 19 मार्क्स हैं तो उस टाइम science में उसके कितने 13 है। या तो या तो और ऐसा भी हो सकता है कि मैथ्स में उसके सेवन मार्क्स हैं और science में कितने हैं, उस टाइम 25 मार्क्स हैं। ओके, कर लीजिए।